So hello and welcome back everyone. और आज की वीडियो तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं online MBA in digital marketing and E-commerce. अब digital marketing के बारे में तो आप सब बहुत अच्छे से जानते होंगे क्योंकि ये बहुत टाइम से चला आ रहा है और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां से आप कहीं भी कुछ भी और कैसे भी कर सकते हैं। तो आज हम इस प्रोग्राम के बारे में पूरी की पूरी डिटेल जानने वाले हैं, हम इसकी जॉब अपॉर्चुनिटीज जानने वाले हैं, इसके करियर स्कोप जानने वाले हैं, टॉप कंपनीज जानने वाले हैं और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं और इसका फ्यूचर आखिर क्या होने वाला है। सो, आगे बढ़ने से पहले अगर आपने इस चैनल को अभी तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो इसे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और वो बेल बटन ज़रूर दबाएं ताकि आपको ऐसी ही प्रोग्राम्स और यूनिवर्सिटीज़ एंड बहुत से टॉपिक्स की डिटेल्स मिलती रहें। So let's get started. अब यहाँ हमारा सबसे पहला सवाल आता है कि what is digital marketing and e-commerce. तो E-commerce businesses are those जिसमें आपकी सारी की सारी चीज़ें ऑनलाइन होती हैं, जैसे कि आपकी शॉपिंग ऑनलाइन हो रही है और आपकी ट्रांजैक्शन भी ऑनलाइन हो रहे हैं, तो उस बिजनेस को हम E-commerce business बोलते हैं। For example we have Amazon, we have Flipkart, we have other source of online e-commerce. तो ऐसे ही बिजनेसेस को हम E-commerce business बोलते हैं। वहीं हम बात करें digital marketing की, तो digital marketing came into existence in the year near about 1990। तब से ये मार्केट में काफ़ी आने लग गया था, बट इसका काफ़ी ज़्यादा बूम तब आया जब हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने बोला कि it is going to be digital India soon.
Digital India 21वीं सदी में सशक्त होते भारत का एक जयघोष है।
बहुत सारी चीज़ें हमारी डिजिटल होने लग गई और एक बड़ा इम्पैक्ट तब आया जब कोविड की वेव्स आना स्टार्ट हुई। तब आपकी एजुकेशन, आपकी शॉपिंग, आपकी हर चीज़ एकदम आपका ऑनलाइन होने लगा। तो हमें तब से पता चला कि digital marketing बहुत ज़्यादा आगे जाने वाली है और इसका आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होने वाले हैं। सूनर और लेटर हमें ये चीज़ बहुत ज़्यादा रियलाइज़ होने लगी कि आपका वर्क फ्रॉम होम भी हो सकता है, आपकी ऑनलाइन एजुकेशन भी हो सकती है, आपके एग्जामिनेशन भी हो सकते हैं, आपकी शॉपिंग भी आराम से ऑनलाइन हो सकती है, आपके सारे के सारे ट्रांजैक्शन और आपके सारे के सारे पेमेंट्स भी ऑनलाइन हो सकते हैं। तो आप हर एक चीज़ घर बैठे कर सकते हैं और हर एक चीज़ घर बैठे मंगवा भी सकते हैं। तो यहीं से हमें ये चीज़ और रियलाइज़ होती है कि इसका फ्यूचर बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है। आप अपना बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं ऑनलाइन, आपके बहुत सारे सोशल मीडिया चैनल्स चल रहे हैं, आप देख रहे होंगे, इंस्टाग्राम चल रहा है, आपकी रील्स चल रही हैं और बहुत सारा कुछ चल रहा है जिससे लोग बहुत ही अच्छी इनकम भी ले रहे हैं। इसके अलावा आपके यूट्यूब चैनल्स चल रहे हैं। तो इन सब चीज़ों से हमें पता चलता है कि digital marketing and e-commerce is the future of India.
तो यहीं से हमें इनका मतलब तो समझ में आ गया। अब जानते हैं इस कोर्स की बाकी की डिटेल्स। अब यहाँ हम सबसे पहले जानते हैं कि आप digital marketing and E-commerce program करके किस किस तरह की जॉब्स ले सकते हैं और कैसी कैसी टॉप कंपनीज है जहाँ आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड होती हैं। आप बन सकते हैं digital strategist, digital customer channel and market expert, digital entrepreneurship, content writer, SEO specialist, digital analyst etcetera. अब यहाँ हम टॉप कंपनीज की बात करें तो we have PepsiCo, ITC, KPMG, HUL, Google, Microsoft, Cognizant, Accenture, Deloitte etcetera. अब यहाँ हम बात कर रहे हैं online MBA in digital marketing and E-commerce, तो ये एक पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है और इसके एग्जामिनेशन भी मोस्टली ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ आपको ऑनलाइन देने वाली हैं क्योंकि ये एक ऑनलाइन एजुकेशन प्रोग्राम है और इसे आप अपनी जॉब के साथ साथ कंटिन्यू कर सकते हैं। तो आप अपनी डिग्री और अपनी जॉब को अपग्रेड कर सकते हैं अपनी जॉब को बिना छोड़े। अब यहीं हम इसकी सब्जेक्ट नॉलेज भी ले लेते हैं और एलिजिबिलिटी की बात करें तो आपकी एलिजिबिलिटी चाहिए 50 to 55 percentile according to the university and आपकी डिग्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। यहाँ आप इसके सेमेस्टर वाइज सब्जेक्ट्स भी देख सकते हैं। इसमें आपके 4 सेमेस्टर्स होंगे। आपको एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाई जाएगी, अकाउंटिंग एंड फाइनेंस होगा, digital marketing and E-commerce fundamentals, marketing management and research, operations management, web and social media analytics, marketing analytics, cross functional elective etcetera. हम online MBA in digital marketing and E-commerce के एडमिशन प्रोसेस की बात करें तो ये काफ़ी सिंपल है। आपको उस यूनिवर्सिटी की website पे जाके ऑनलाइन अप्लाई करना है। पहले आपको रजिस्टर करना है, उसके बाद आपको एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, आपको डॉक्यूमेंटेशन बिल्कुल क्लियर होने चाहिए और आपके साथ होने चाहिए ताकि आप सही सही इंफॉर्मेशन फिल कर सकें। उसके अलावा अगर कोई यूनिवर्सिटी की रजिस्ट्रेशन फीस है तो वो आपको फिल करनी पड़ती है एंड आफ्टर that आप जानते ही हैं कि आपको पूरी फीस स्ट्रक्चर देनी पड़ती है और अकॉर्डिंगली आपके एग्जामिनेशन जो आपके एल एम एस होते हैं और आपकी जो बुक्स होती हैं वो सब आपको साथ में प्रोवाइड हो जाती हैं। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि आपका सैलरी पैकेज क्या होने वाला है और इसका फीस स्ट्रक्चर क्या है। तो हम पहले बात करते हैं इसके फीस स्ट्रक्चर की। तो इसका फीस स्ट्रक्चर 20,000 से लेके 50,000 पर सेमेस्टर तक का होगा। अब ये वेरी करता है यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी। अब यही हम बात करें इसका सैलरी पैकेज क्या होने वाला है। एवरेज सैलरी पैकेज 9 लाख पर एनम तो होने वाला है। उसके अलावा आपका 20-30 लाख पर एनम भी हो सकता है, आपके एक्सपीरियंस एंड आपकी कंपनी पर डिपेंड करता है। तो मतलब आपका सैलरी पैकेज भी बहुत अच्छा होने वाला है और आप जानते ही हैं कि इसका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है क्योंकि ये आगे का फ्यूचर होने ही वाला है। Everything is going to be digitized और 90% चीज़ें अभी तो डिजिटाइज्ड हो भी चुकी हैं।
अब बात करते हैं कि आखिर आप इस प्रोग्राम को कौन सी यूनिवर्सिटी से करें, यानी कि आपके पास कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ के ऑप्शन है। तो we have Jain online university, आपके पास वेलिंगकर यूनिवर्सिटी है और आपके पास एमिटी ऑनलाइन यूनिवर्सिटी भी है। अब यहाँ आप देखें, जैन यूनिवर्सिटी एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी है और ये आपको digital marketing and E-commerce में Online MBA program provide कर रही है। इसके अलावा we have Amity online university, ये भी एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी है, एंड वेलिंगकर यूनिवर्सिटी यानी कि वी स्कूल भी काफ़ी अच्छी यूनिवर्सिटी है, लेकिन ये आपको पीजीडीएम प्रोग्राम प्रोवाइड कर रही है in the same course. So अभी वी हैव थ्री यूनिवर्सिटी जो आपको ये प्रोग्राम प्रोवाइड कर रही हैं। जैसे ही आपके अदर यूनिवर्सिटीज आती हैं हम उनको भी लिस्ट आउट करेंगे, बट इन तीनों में से आपके लिए कौन सी यूनिवर्सिटी बेस्ट रहेगी उसके लिए आप College Vidya के कंपेयर फीचर पे जाके इन सभी यूनिवर्सिटीज़ को कंपेयर कर सकते हैं, कुछ सवालों के जवाब देके, और आप उसके सारे फैक्टर्स देख सकते हैं और उन फैक्टर्स को मैच करके आप जान सकते हैं कि आपके लिए कौन सी यूनिवर्सिटी बेस्ट रहेगी। आप उसमें उस यूनिवर्सिटी के अप्रूवल्स देख सकते हैं, आप College Vidya स्कोर देख सकते हैं जो कि है एआई पावर्ड, आप उससे रिलेटेड वीडियोस देख सकते हैं, आप उससे रिलेटेड ब्लॉग्स पढ़ सकते हैं, आप स्टूडेंट रिव्यूज़ देख सकते हैं, स्टूडेंट एनरोल भी देख सकते हैं। तो आपको सारे के सारे फैक्टर्स एक ही प्लेटफॉर्म में और एक ही क्लिक पे मिल जाते हैं, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। तो यहाँ हमने online MBA in digital marketing and E-commerce से रिलेटेड सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस कर लिए, इसके करियर अपॉर्चुनिटीज डिस्कस कर ली, इसके टॉप कंपनीज डिस्कस कर ली, इसका मतलब क्या है हमने ये भी डिस्कस कर लिया, और इसका फ्यूचर एस्पेक्ट क्या है हमने ये भी देख लिया, और तो और हमने इसका सैलरी पैकेज क्या होने वाला है हमने वो भी डिस्कस कर लिया। तो हमने सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्टर्स डिस्कस कर लिए हैं। अब now it is your decision कि आपको ये प्रोग्राम अच्छा लगता है और अगर आप इसमें फ्यूचर बनाना चाहते हैं तो it is going to be a very good program for you. So अगर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है तो आप उसे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और नेक्स्ट वीडियो तक के लिए हमारे इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।